तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Alok Industries और Subex Ltd के बारे में। सो गाइस, दोनों ही काफ़ी सस्ते शेयर हैं और दोनों को ही लोग काफ़ी पसंद भी करते हैं। अगर देखा जाए, अगर आप एक बिगिनर हो तो आपने भी इन स्टॉक्स को ख़रीदने के बारे में ज़रूर सोचा होगा। तो गाइस, अगर सोचा है तो बिल्कुल आप सही जगह पे आए हो, क्योंकि यहाँ पर एक महीने के अंदर अंदर ये पैसा, ये जो स्टॉक है तगड़ा पैसा कमा कर देने वाले हैं। तो गुड अपॉर्चुनिटी है, बड़ी अपॉर्चुनिटी है दोनों ही शेयर्स में। और यहाँ पर मैं किसी न्यूज़ बेसिस पे बात नहीं कर रहा हूँ और ना ही किसी बड़े इन्वेस्टर ने इसमें हैवी क्वांटिटीज़ में शेयर्स उठाए हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे लेवल्स के हिसाब से। तो गाइस, मार्केट में जितनी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, बट न्यूज़ से भी ज़्यादा इसकी प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। टेक्निकल चार्ट, इसका जो चार्ट है वो इम्पोर्टेंट होता है। तो गाइस, इस दोनों के चार्ट के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारे पहले स्टॉक होने वाला है Alok Industry. तो गाइस, यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करो उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स की Latest News के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Alok Industries Ltd के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर मैं आ गया हूँ Alok Industries Ltd के ऊपर। यहाँ पर Alok Industries Ltd को अगर देखा जाए तो छब्बीस रुपये पचहत्तर पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी। ओके, और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक पिछले कुछ दिनों से काफ़ी अच्छे रिटर्न दे रहा है। और वही अगर देखा जाए आज के रिटर्न्स की, तो भले ही आज मार्केट 1400 पॉइंट तक भी अपसाइड की ओर गया था गाइस, भले पर तो भी स्टॉक यहाँ पर भले ही 45 पैसा ही बढ़ा हो, बट यहाँ पर अगर इसके टेक्निकल्स को आप देखोगे तो आपको टारगेट क्लियर देखने को मिलेंगे। बिल्कुल यहाँ पर 1.71% के हिसाब से 45 पैसे तक के रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं। अब बात करेंगे गाइस इसके चार्ट की। तो चार्ट की अगर बात कर लूँ तो यहाँ पर कुछ लेवल्स हैं जो आपको समझना चाहिए। यहाँ पर अगर देखा जाए तो वन डे टाइम फ्रेम पर हमने पहले भी आपके साथ कुछ लेवल शेयर किए थे और आज भी हम यहाँ पर कुछ लेवल आपके साथ शेयर करेंगे। यहाँ पर स्टॉक रेजिस्टेंस लेके नीचे की ओर आ रहा है और यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, फिर रेजिस्टेंस लिया। तो गाइस यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में ऑलरेडी चल रहा है। वही अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ से इसका जो ब्रेकआउट है वो फेल हुआ था, फिर फाइनली स्टॉक ने फिर से ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट करके ऊपर की ओर स्टॉक गया। बट यहाँ पर अगर देखा जाए तो पूरी तरीके से यहाँ पर रिट्रेसमेंट नहीं हो पाया था, बट फिर से स्टॉक नीचे की ओर यहाँ पर हमें आता हुआ दिखा। पैंतीस रुपये के लेवल से स्टॉक में एक फॉल हमें देखने को मिला, बट यहाँ पर सीधे इसने फिर से एक सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेते ही फिर से स्टॉक ऊपर की ओर जाता हुआ नजर आया था। और गाइस यहाँ पर मैंने बीस रुपये के लेवल पे भी बोला था ख़रीदारी करने के लिए, मैंने यहाँ पर बोला था। और यहाँ पर मेरा ख़रीदने के लिए यहाँ पर मैं क्यों बोला था, मैंने क्यों यहाँ पर बाय करने के लिए गया था, उसके पीछे का रीज़न है, मैं आगे आपको बताऊँगा। तो बिल्कुल यहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है, बट आपको एक लेवल ध्यान में रखना होगा। अगर आप सेफ इन्वेस्टर हो तो आपको इस लेवल के ऊपर ही बाय करना चाहिए। इस लेवल के ऊपर अगर आप बाय करोगे तो पैंतीस रुपये की रैली मिलने ही वाली है। यहाँ से स्टॉक नीचे आया था, फिर नीचे आया था, फिर स्टॉक अगर देखा जाए तो इस लेवल को अगर ब्रेक कर देता है तो काफ़ी बड़ा मोमेंटम स्टॉक में आने वाला है, तो बिल्कुल इसे मिस मत करना। बात करें अगर बड़ी टाइम फ्रेम पर तो स्टॉक में मैंने जैसे बोला बीस रुपये के लेवल पे मैंने इसीलिए खरीदने के लिए बोला था क्योंकि हमें इस लेवल पे भी एक ब्रेकआउट मिला था। फिर उसके बाद साइडवेज चला, फिर ब्रेकआउट मिला, फिर यहाँ से सीधा तिरपन रुपये तक भी स्टॉक जा सकता है। तो आप छोटी क्वांटिटी में ख़रीदो या बड़ी क्वांटिटी में, प्रॉफिट आपको होना ही है। तो गाइस यहाँ पर स्टॉक में मार्केट कैप क्या कहता है, तेरह पॉइंट इकतीस हज़ार करोड़ का यहाँ पर मार्केट कैप है। मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में ला के रखता है इसका मार्केट कैप। छब्बीस रुपये पचपन पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था, सत्ताईस रुपये पंद्रह पैसे का स्टॉक ने हाई लगाया, छब्बीस रुपये चालीस पैसे का स्टॉक का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। फिफ्टी टू वीक्स का हाई क्या कहता है, पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का हाई है, अठारह रुपये सत्तर पैसे का लो है। वही रेजिस्ट यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस तो यहाँ पर पॉजिटिव है, वन वीक का eight point twenty eight percent, one month का eleven point twenty percent positive है, थ्री मंथ्स का five point seventy two percent positive है, ईयर एंड हाफ का four point zero eight percent, one year का twenty eight point fifty four percent और थ्री इयर्स का भी पॉजिटिव है। साथ ही यहाँ पर ट्रेडिंग, यहाँ पर जो ट्रेड वैल्यू है तगड़ी है, हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए भी लोग कह रहे हैं। तो बिल्कुल Alok Industry में तो पैसा बनेगा ही बनेगा। तो अब बात करेंगे सुबेक्स की। तो गाइस यहाँ पर Subex Ltd को अगर देखा जाए, Subex Ltd किस लेवल पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी, तो यहाँ पर आप देख सकते हो अड़तीस रुपये पचास पचानवे पैसे पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है और बिल्कुल तीन रुपये तीस पैसे तक की तेज़ी हमें इस शेयर में देखने को मिली है नौ पॉइंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट के हिसाब से। बिल्कुल नौ प्रतिशत की तेज़ी है, तीन रुपये तक स्टॉक बढ़ा है। अब बात करें लेवल की तो पहले हम बात करेंगे वन आवर के टाइम फ्रेम पर। तो गैस वन आवर के टाइम फ्रेम पर कल अगर अड़तीस रुपये नब्बे पैसे के लेवल को तो इसने ब्रेक कर दिया है, बट परफेक्ट तरीके से ऊपर की ओर अगर कैंडल बन जाती है तो स्टॉक में तेज़ी का माहौल बिल्कुल रहने वाला है। यहाँ पर बिल्कुल छियालीस रुपये के आसपास का टारगेट हमें दिखाई दे रहा है। क्यों यहाँ पर इस लेवल को हम इंपॉर्टेंट मान रहे हैं? क्योंकि यहाँ से नीचे आया था, यहाँ से नीचे आया था, यहाँ पर सपोर्ट था, फिर स्टॉक ऊपर की ओर गया। बिल्कुल यहाँ पर ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिल सकता है। इस लेवल को अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं आपको कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश करता हूँ।
यहाँ पर एक सिमेट्रिकल पैटर्न बन रहा है सुबेक्स में, और यहाँ पर अगर देखा जाए स्टॉक यहाँ से बढ़ा, यहाँ से स्टॉक ने एक रेजिस्टेंस लिया, फिर स्टॉक ने सपोर्ट लिया, फिर एक रेजिस्टेंस, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में स्टार्ट हो गए। फिर स्टॉक यहाँ से एक फॉल बताया है। बट गाइस यहाँ पर एक चीज़ मैं अगर बताऊँ तो यहाँ से स्टॉक छियालीस रुपये के लेवल तक जाएगा तो आप यहाँ पर बिल्कुल एग्जिट कर सकते हो, अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। क्यों? क्योंकि सिमेट्रिकल पैटर्न में बिल्कुल यहाँ पर अगर नीचे आया तो यहाँ पर रिटेस्ट करके ही स्टॉक नीचे आएगा। तो रिटेस्ट का लेवल यहाँ पर चालीस रुपये का भी हो सकता है या फिर छियालीस रुपये का। तो यहाँ पर आप रिस्क ले सकते हो, बट Alok Industries में रिस्क नहीं है, बट सुबेक्स में है। बट अगर सुबेक्स का आप इस लेवल को देखोगे तो आप बिल्कुल भी यहाँ पर नेगेटिव नहीं होगे, क्योंकि सुबेक्स में अगर देखा जाए तो यहाँ से सपोर्ट रेजिस्टेंस स्टॉक में चल रहे थे, फिर इसी लेवल को दो बार इसे यहाँ पर एक बार रिजेक्शन मिला था और बिल्कुल एक डब्ल्यू पैटर्न टाइप पैटर्न बनाया है, ब्रेकआउट मिला है, सपोर्ट ले रहा है और बिल्कुल ऊपर की ओर जा सकता है। बट स्टॉक हमें लग रहा था कि अठारह रुपये पैंतीस पैसे पे सपोर्ट लेगा, बट यही से अगर ये रिवर्स होता है तो बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो। तो गाइस सुबेक्स में यहाँ पर इसके मार्केट कैप के बेसिस पे एक मिड कैप स्टॉक ही कहलाएगा, क्योंकि टू पॉइंट फोर्टीन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, सिक्सटी पॉइंट ट्वेंटी वन का पी रेशियो है, वन पॉइंट नाइन्टी थ्री परसेंट का डिविडेंड देता है। ओपन हुआ था स्टॉक थर्टी सिक्स पॉइंट फिफ्टीन रुपीज़ के प्राइस पे, यहाँ पर हाई लगा था थर्टी नाइन रुपीज़ का और लो लगा था थर्टी फाइव रुपीज़ का। हाई की बात कर ले तो सेवेंटी फोर का हाई है, थर्टी का लो है। प्राइस परफॉर्मेंस तगड़े पॉजिटिव है, ट्वेंटी थ्री परसेंट पॉजिटिव आ गया है। यहाँ पर वन मंथ का सिक्स परसेंट पॉजिटिव है, बाकी तो माइनस में है, फिर पॉजिटिव यहाँ पर नज़र आ रही है और तगड़े वॉल्यूम्स दिखाई दे रहे हैं। टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू, टू करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी, हंड्रेड परसेंट यहाँ पर पॉजिटिव आंकड़े सुबेक्स में। क्यों? नाइन्टी टू परसेंट लोग बाई के लिए कह रहे हैं और एट परसेंट लोग कह रहे हैं होल्ड के लिए। तो गाइस यहाँ पर अगर देखो तो हम Alok Industry में भी पॉजिटिव है और सुबेक्स में भी, और दोनों ही स्टॉक्स में आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.